वेल्कम टो दा कॉमर्स एट रूम आज हम लोग पढ़ने वाले हैं माइक्रो एंड मैक्रो एकनोमिक्स इन दोनों का डिफरेंस भी समझ में आ जाएगा आपको इसे में माइक्रो और मैक्रो की मीनिंग पढ़ते पढ़ते ठीक है? चलिए देखते हैं हिंदी में बोलते हैं इसको बेटा वेस्टी और समस्टी माइक्रो को वेस्टी और माइक्रो को समस्टी बोलते हैं ठीक है? तो चलिए देखते हैं माइक्रो एकनोमिक्स वेस्टी अर्थसास्त्र क्या बोता है? The term microeconomics is derived from Greek word mikros means in small. It may be defined as that branch of economics, sorry, branch of economic analysis which studies the economic behavior of individual, यहाँ पर ध्यान दीजेगा, individual unit, maybe a person, a particular household, और a particular firm, हिंदी में मतलब पढ़ देते हैं, एक बार फिर समझाते हैं, सूच्म अर्थसास्त्र ग्रीक शब्द माइक्रो से लिया गया, जिसका अर्थ है छोटा, जिसका अर्थ है छोटा, सूच्म अर्थसास्त्र को आर्थिक विसलेशन की उस साखा के रूप में परिभासित किया जा सकता है, जो व्यक्तिकत इकाई के आर्थिक विवहार का अध्यन करती है, जैसे कि एक व्यक्ति, एक विशेश घर या एक विशेश फर्म हो सकता है, मतलब समझें, जब माइक्रो एकोनोमिक्स की बात चल रही है, तो माइक्रो जो वर्ड लिया गया, मतलब होता इसका small, छोटा, छोटे लेवल पे अगर study economic activities, मतलब economic activities, पैसों के हस्तांत्राड या फिर उससे related कुछ भी बात, अगर उसका अध्यान चल रहा है और वो किस लेवल पे चल रहा है एक यूनिट के लेवल पे चाहे वो एक आदमी हो एक इंडिविज्वल यूनिट होनी चाहिए उसमें एक इंडिविज्वल यूनिट होने का मतलब क्या है एक परसन भी हो सकता है एक कोई घर हो सकता है हाउस लेसन कि उस साखा के रूप में परिवाशित किया जा सकता है जो व्यक्तिकत-इकाई के आर्थिक व्यवाहर का ध्यन करती आरथिक व्यवाहर पैसों का लेंदिन उसकी स्टैडी करती है तो उसको क्या बोलते है, microeconomics, चीक है, अब आते है, macro, westy, नई, समस्टी अर्थसास्त्र पर, चलिए देखते हैं, समस्टी अर्थसास्त्र क्या होता है, macroeconomics, चीक है, the term macro is derived from Greek word macros, ये Greek, Greek का एक शब्ध है, macros उससे लिए गया है, जिसका मतलब होता large, which means large, and therefore, इसलिए, it is concerned with economic activity in large, अगर वो आर्थिक लेंदेन की बात हो रही है, लेकिन बड़े लेवल पर हो रही है, अब एक unit की बात नहीं हो रही है, बड़े लेवल पर हो रही है, it deals with total and aggregate, total मतलब सब मिला जुला कर, aggregate मतलब एकठा, national income, national income में पूरे देश के लोगों की इंकम जोड़ी, जब एक आदमी के इंकम की बात हो रही हो, तो micro, पूरे देश के लोगों की इंकम की बात हो रही हो, तो micro, और output, national output, employment पूरे देश पे देखा जा रहा है, total consumption, पूरे देश में कितना consumption हो रहा है, कितनी saving हो रही है, इसलिए it is also called aggregative economics, therefore, इसलिए it is also called as aggregative economics, इसलिए इसको aggregative economics भी कहा जाता है, दिखते हैं, हिंदी में क्या लिखा हुआ है, macro, शब्द Greek के एक शब्द macros से लिया गया, किस से लिया गया मेटा, macros, जिसका अर्थ है बड़ा, जिसका मतलब होता है बड़ा, इसलिए macro, अर्थ सास के बड़े पैमाने पर आर्थिक गतिविदियों से सन्दमंदित है, आर्थिक गतिविदियों नी चाहिए, लेकिन macro हो जाएगा, बड़े पैमाने पर बात आती है, तो वो macro होता, जैसे कि राष्ट की कुलाए, national income, कुल उतुपादन, कुल खपद, टोटल कंजम्शन जिसको बदब, बचत, इत्यादी से संबंदित अगर है, तो इसको हम क्या कहेंगे, macro economics, इसको दूसरे नाम से aggregative economics भी कहा जाता, चली अगर कोई चीज की confusion रह जाएगी बेटा, ये बात क्याद रखिए, छोटे लेवल पे बात हो रही है, तो micro, अब बड़े लेवल पे बात हो रही है, तो macro, एक आदमी के income की बात हो रही है, तो macro, एक आदमी के consumption की बात हो रही है, तो macro, अब पूरे देश के लो कहलाएगा और public at large पे बात चल रही है तो micro कहलाएगा ठीक है चलिए ध्यान रखिएगा और आपको वीडियो पसंद आती है तो like, share और subscribe करिए दुसरों तक share करिए थाकि वो भी आपकी तरह पढ़ाई कर सके good luck कोई query हो तो comment box में लिखे या मेरा whatsapp number यूज कर सकते हैं मेरा whatsapp number है 8957 908957 आप इस पर हमको text करिए whatsapp करिए हम आपको इस पर मिल जाएंगे whatsapp पर थोड़ी दिर बाद आपको reply मिल जाएगा नहीं मिल पाए तो शाम को तो पक्ता मिल जाएगा क्योंकि शाम को कोशिश करिए आठ बज़े इसके साथ एक बात और कहना चाहता हूँ आपसे छोटी सी request कह लिजे या फिर ऐसा कह लिजे आपके काम की भी चीज है क्योंकि आप लोग hostel हैं काफी ऐसे वच्चे होते हैं जो पढ़ाई करते हैं और room लेके रहते हैं अकेले रहते हैं अब लेके रहते हैं दोस्तों के साथ तो आपको cooking अगयरा कभी शोक हो सकता है cooking करते होंगे कभी-कभी अच्छा बनता है कभी खराब बनता है हम लोग भी बनाते थे तो शुरू में बहुत खराब खाना बनता था तो कुछ cooking अगयरा से अगर सीखना चाते हैं तो मैं आपको एक चैनल जो है बता सकता हूं जहां से आप आसानी से कोकिंग करना सीख सकते हैं लेडीज हब नाम का एक चैनल है मेरे एक फ्रेंड का है उसने काफी कुछ कुछ मुझे भी सिखा है कोकिंग में मैं अच्छी कोकिंग कर लेता हूँ अब लेडीज हब नाम से यह चैनल है आप इसको सब्सक्राइब कर लीजे तेके सब्सक्राइब करेंगे और बेल आइकन आएगी तो आप चाहें तो इसकी आल नॉटिफिकेशन्स कॉन कर लीजे ता लग तरह की वीडियोज हैं खास करके चिकन रेसिपी भी अच्छी खासी हैं ब्रियानी भी हैं सॉफ्ट ड्रिंक्स भी हैं काफी कुछ आपको मिलेगा इसमें से काफी कुछ मैंने सीखा भी है उससे चीखें कॉफी बनाना जैसे की मुझे बहुत पसंद है कॉफी खोल्ड कर लेजिए और सिखते रहिए देखते रहिए और चैनल को सपोर्ट करते रहिए लेडिज आपको भी सपोर्ट करिए ठीक हैं गुड लग